आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
नमस्कार दोस्तों, हम पढ़ रहे थे हमारी पाठ्य पुस्तक बाल महाभारत का बाल महाभारत कथा का पाठ नंबर चौदह, जिसका शीर्षक है जरासंध। दोस्तों, इस पाठ के पिछले भाग में यानी भाग एक में हमने जाना कि जब युधिष्ठिर अपने राज्य में राजसूय यज्ञ करवाने की सलाह श्री कृष्ण से करते हैं तो श्री कृष्ण जरासंध के बारे में उन्हें बताते हैं कि जरासंध के होते हुए वह अपने राज्य में राजसूय यज्ञ नहीं करवा पाएँगे। जरासंध के होते हुए राजसूय यज्ञ करवाना संभव नहीं है। और जो श्री कृष्ण, अर्जुन और भीम होते हैं, वे तीनों मिलकर जरासंध को हराने की योजना बनाते हैं। पढ़ते हैं इस पाठ के भाग दो को, जानेंगे कि आगे किस तरह से योजना बनाई गई। जब जरासंध के साथ युद्ध करने का निश्चय हो गया तो श्री कृष्ण और पांडवों ने अपनी योजना बनाई। जब यह निश्चित हो गया, यह तय हो गया कि जरासंध के साथ युद्ध किया जाएगा, तो श्री कृष्ण और पांडवों ने अपनी एक योजना तैयार की, प्लानिंग बनाई। श्री कृष्ण, भीमसेन और अर्जुन ने वलकल पहने। श्री कृष्ण, भीमसेन और अर्जुन ने साधुओं के वस्त्र पहने। वलकल का अर्थ होता है साधुओं के वस्त्र। हाथ में कुशा ले ली और व्रती लोगों का सा वेश धारण करके मगध देश के लिए रवाना हो गए। हाथ में उन्होंने साधुओं की एक छड़ी ले ली और व्रती लोगों के का सा वेश धारण करके मगध देश के लिए रवाना हो गए और वह साधु का वेश धारण करके मगध देश के लिए रवाना हो गए, जरासंध के देश के लिए रवाना हो गए। राह में सुंदर नगरों तथा गाँव को पार करते हुए वह तीनों जरासंध की राजधानी में पहुँचे। रास्ते में सुंदर नगरों तथा गाँव को पार करते हुए वह तीनों जरासंध की राजधानी में पहुँच जाते हैं। यहाँ राह का अर्थ होता है रास्ता। जरासंध ने कुलीन अतिथि समझकर उनका बड़े आदर के साथ स्वागत किया। अब राजसंध ने क्या सोचा? राजसंध ने समझा कि ये बड़े तीन अतिथि, महान अतिथि आए हैं और वह आदर से उन तीनों का स्वागत करता है। जरासंध के स्वागत का भीम और अर्जुन ने कोई जवाब नहीं दिया। जब जरासंध भीम और अर्जुन का स्वागत करता है, यानी वह दोनों, वह तीनों जो होते हैं श्री कृष्ण, भीम और अर्जुन, वह तीनों साधु का वेश धारण करके आए थे। जरासंध उन तीनों का स्वागत करता है, जिसमें भीम और अर्जुन जरासंध के बातों का जवाब नहीं देते हैं। वह दोनों मौन रहे, यानी वह दोनों चुप रहे। भीम और अर्जुन चुप रहते हैं जरासंध के सामने। मौन का अर्थ होता है चुप रहना। इस पर श्री कृष्ण बोले, जब वह दोनों चुप रहते हैं तो इस पर श्री कृष्ण जरासंध को बताते हैं कि मेरे दोनों साथियों ने मौन व्रत लिया हुआ है। वह कहते हैं श्री कृष्ण कि मेरे दोनों साथियों ने मौन व्रत लिया हुआ है। मौन व्रत का अर्थ होता है चुप रहने वाला व्रत लिया हुआ है। इस कारण अभी नहीं बोलेंगे। इसी कारण वह अभी इस समय बोल नहीं रहे हैं। आधी रात के बाद व्रत खुलने पर बातचीत करेंगे। जरासंध ने इस बात पर विश्वास कर लिया और तीनों मेहमानों को यज्ञशाला में ठहराकर महल में चला गया। अब जरासंध ने इस बात पर विश्वास कर लिया कि दोनों साधु ने मौन व्रत धारण किया है और वह तीनों मेहमानों को श्री कृष्ण, अर्जुन और भीम को यज्ञशाला में ठहराकर महल में अंदर चला जाता है। यज्ञशाला जहाँ पर यज्ञ होते हैं उसे कहा जाता है।
कोई भी ब्राह्मण अतिथि जरासंध के यहाँ आता तो उनकी इच्छा तथा सुविधा के अनुसार बातें करना व उनका सत्कार करना जरासंध का नियम था। यहाँ जरासंध के व्यक्तित्व के बारे में बताया गया है कि किस तरह वह अतिथि का सत्कार करता था, ब्राह्मण का सत्कार करता था। वह ब्राह्मण अतिथि जब कोई जरासंध के राज्य में आता तो ब्राह्मण अतिथि की सारी इच्छाएँ पूरी करता और ब्राह्मण अतिथि की सुविधा के अनुसार जरासंध उनसे बातें करता और उनके लिए सारी सुख सुविधाओं का वह अपने राज्य में खास तौर पर ध्यान रखता। इसके अनुसार आधी रात के बाद जरासंध अतिथियों से मिलने गया, लेकिन अतिथियों के रंग ढंग देखकर मगध नरेश के मन में कुछ शंका हुई। अब आधी रात के समय वह बात करने के लिए अतिथियों से अतिथियों से मिलने, मेहमानों से मिलने के लिए जरासंध जाता है। अब जरासंध देखता है कि जो मेहमान है उनके बात करने का जो ढंग है वह बदला हुआ है और मगा, मगध नरेश यानी मगध के राजा जरासंध को जरासंध को यह शंका होती है, यह मन में उनके शंका उठती है कि ज़रूर कोई काल, ज़रूर कोई खोट है, यानी ज़रूर कुछ गड़बड़ है। राजा जरासंध ने कड़क कर पूछा। अब जैसे ही राजा जरासंध को शक हुआ तो वह तीनों से कड़क कर पूछते हैं, रुखाई से पूछते हैं कि सच सच बताओ, तुम लोग कौन हो? ब्राह्मण तो नहीं दिखाई देते। वह कहते हैं तीनों से कि तुम सच बताओ, तुम कौन हो? मुझे तुम ब्राह्मण जैसे तो नहीं लगते हो। इस पर तीनों ने सही हाल बता दिया और कहा, इस पर जो तीनों होते हैं ब्राह्मण, तीनों ब्राह्मण होते हैं, यानी श्री कृष्ण, भीम और अर्जुन, वे अपने बारे में सही परिचय दे देते हैं और कहते हैं कि हम तुम्हारे शत्रु हैं, तुमसे अभी द्वंद्व युद्ध करना चाहते हैं। वह कहते हैं तीनों की हम तुम्हारे शत्रु हैं, यानी दुश्मन है, और हम तुमसे अभी लड़ना चाहते हैं, कुश्ती करना चाहते हैं। हम तीनों में से किसी एक से जिससे तुम तुम्हारी इच्छा हो लड़ सकते हो, हम सभी इसके लिए तैयार हैं। वे तीनों कहते हैं कि हम तुमसे लड़ना चाहते हैं जरासंध, और जिससे तुम्हारी इच्छा हो तुम एक से लड़ सकते हो। तभी भीमसेन और जरासंध में कुश्ती शुरू हो गई। तभी भी जरासंध है जो वह भीम से लड़ने के लिए तैयार हो जाता है। दोनों में कुश्ती शुरू हो जाती है। दोनों वीर एक दूसरे को पकड़ते, मारते और उठाते हुए लड़ने लगे। दोनों वीर एक दूसरे को उठक पटक करते रहे, मारते रहे और पकड़ते रहे, लड़ते रहे। इस प्रकार पल भर भी विश्राम किए बगैर वह तेरह दिन और तेरह रात लगातार लड़ते रहे। जरासंध और भीम के बीच जो कुश्ती का कुश्ती की लड़ाई होती है वह तेरह दिन और तेरह रातों तक चलती है। थोड़ा सा भी वह विश्राम नहीं करते, थोड़ा सा भी वह रुकते नहीं, आराम नहीं करते हैं। यहाँ विश्राम का अर्थ होता है आराम। चौदहवें दिन जरासंध थककर जरा देर को रुक गया। अब चौदहवें दिन क्या होता है? चौदहवें दिन जो जरासंध होता है वह कुश्ती से लड़ते लड़ते थक जाता है और थोड़ी देर के लिए वह रुक जाता है। पर ठीक मौका देखकर श्री कृष्ण ने श्री कृष्ण ने भीम को इशारे से समझाया और भीमसेन ने फौरन जरासंध को उठाकर चारों ओर घुमाया और उसे ज़मीन पर ज़ोर से पटक दिया। अब जैसे ही जरासंध थोड़ी देर के लिए शांत होता है, आराम करता है, तो श्री कृष्ण मौका देखकर भीम को इशारा करते हैं और समझाते हैं कि अब यही मौका है इसको मारने का। तो भीमसेन फौरन उठता है, जरासंध को उठाता है और उसको चारों तरफ़ से पकड़कर घुमा देता है और ज़मीन से उसको ज़ोर से देकर मारता है, पटक देता है। इस प्रकार अजय जरासंध का अंत हो गया और इस प्रकार जो कभी हारा नहीं था जरासंध, उसका अंत हो जाता है, उसका उसकी मृत्यु, जरासंध की मृत्यु भीमसेन द्वारा हो जाती है। श्री कृष्ण और दोनों पांडवों ने उन सब राजाओं को छुड़ा लिया, जिनको जरासंध ने बंदी गृह में डाल रखा था। अब जैसे ही जरासंध की मृत्यु हो जाती है तो श्री कृष्ण और दोनों पांडव यानी भीम और अर्जुन होते हैं, वह उन सभी राजाओं को छुड़ा लेते हैं जिनको जरासंध ने अपने कैदी में, कैद में डाल रखा था। और जरासंध के पुत्र सहदेव को मगध की राजगद्दी पर बैठाकर इंद्रप्रस्थ लौट आए। जरासंध के पुत्र सहदेव को मगध का राजा बना दिया गया और मगध का राजा सहदेव को बनाने के बाद जो भीम, अर्जुन और श्री कृष्ण होते हैं, वह इंद्रप्रस्थ अपनी राजधानी में लौट आते हैं। इसके बाद पांडवों ने विजय यात्रा की और सारे देश को महाराजा युधिष्ठिर की अधीनता में ले लिया। इस प्रकार पूरे देश में विजय यात्रा की पांडवों ने और पूरे देश को महाराजा युधिष्ठिर की महाराजा युधिष्ठिर के अधीन ले लिया, यानी पूरे देश के राजा महाराजा युधिष्ठिर को बना दिया गया। जरासंध के वध के बाद पांडवों ने राजसूय यज्ञ किया। जरासंध के वध के बाद यानी मृत्यु के बाद राजसूय यज्ञ किया गया पांडवों द्वारा। यहाँ वध का अर्थ होता है मृत्यु। इसमें समस्त भारत के राजा आए हुए थे। इस यज्ञ में पूरे भारत के राजा आए हुए थे। समस्त का अर्थ होता है पूरे। जब अभ्यागत नरेशों का आदर सत्कार करने की बारी आई तो प्रश्न उठा कि अग्र पूजा किसकी हो। जब मेहमान राजाओं को राज, राजाओं का आदर सत्कार करने की बारी आई तो यह सवाल उठा कि सबसे पहले पूजा किसकी की जाए। यहाँ अभ्यागत का अर्थ होता है मेहमान। सम्राट युधिष्ठिर ने इस बारे में पितामह भीष्म से सलाह ली। अब उन्होंने सम्राट युधिष्ठिर ने भीष्म से सलाह ली कि सबसे पहले किसको पूजा जाए। वृद्ध भीष्म ने कहा कि द्वारकाधीश श्री कृष्ण की पूजा पहले की जाए। वृद्ध भीष्म जो भीष्म होते हैं वह बोलते हैं युधिष्ठिर से कि सबसे पहले जिसकी पूजा होनी चाहिए वह राजा है द्वारकाधीश यानी श्री कृष्ण। युधिष्ठिर को भी यह बात पसंद आई। भीम भी, भीष्म पितामह की बात युधिष्ठिर को पसंद आती है, यानी श्री कृष्ण की पहले पूजा की जाए, यह युधिष्ठिर को अच्छा लगा। उन्होंने सहदेव को आज्ञा दी कि वह श्री कृष्ण का पूजन करे। वह मगध रज, मगध नरेश सहदेव को आज्ञा देते हैं युधिष्ठिर की वह श्री कृष्ण का पूजन करे। सहदेव ने विधिवत श्री कृष्ण की पूजा की। सहदेव ने विधि विधान के अनुसार श्री कृष्ण की पूजा की। वासुदेव का इस प्रकार गौरवान्वित होना।
चेदी नरेश शिशुपाल को अच्छा नहीं लगा। इस तरह वासुदेव यानी श्री कृष्ण को पूजा जाना चेदी के नरेश यानी चेदी के राजा शिशुपाल को अच्छा नहीं लगता है। वह एकाएक उठ खड़ा हुआ और ठहाका मारकर हंस पड़ा। जिस जैसे ही श्री कृष्ण की पूजा हो रही थी वा, वासुदेव श्री कृष्ण की पूजा सहदेव कर रहा था उसी पर उसी वक्त क्या होता है शिशुपाल खड़ा होता है और ठहाका मारकर हंस पड़ता है। एकाएक का अर्थ होता है अचानक यानी उसी समय वह खड़ा होता है और श्री कृष्ण की श्री कृष्ण पर वह हंस पड़ता है। सारी सभा की दृष्टि जब शिशुपाल की ओर गई तो वह ऊँचे स्वर में व्यंग्य से बोलने लगा। अब जैसे ही वह एका एक उठा और हंसने लगा श्री कृष्ण पर तो सारी सभा की दृष्टि जितने भी राजा आए हुए थे, वह शिशुपाल शिशुपाल की ओर देखने लग जाते हैं। अब शिशुपाल जो है ऊँचे स्वर में बोलता है और श्री कृष्ण पर व्यंग्य करते हुए कहता है कि यह अन्याय की बात है कि एक मामूली से व्यक्ति को इस प्रकार गौरवान्वित किया जाता है। वह कहता है कि यह अन्याय की बात है कि एक मामूली से व्यक्ति को इस प्रकार पूजा जाता है। युधिष्ठिर को यूँ आड़े हाथों लेने के बाद शिशुपाल सभा में उपस्थित राजाओं की ओर देखकर बोला। अब युधिष्ठिर का कटाक्ष करने के बाद, उसे भला बुरा कहने के बाद शिशुपाल जो है सभा में आए हुए सभी राजाओं की ओर देखकर बोला कि उपस्थित राजगण, राजागण, जिस दुरात्मा ने कुचक्र राज रा, रचकर वीर जरासंध को मरवा डाला, उसी की युधिष्ठिर ने अग्र पूजा की। इसके बाद हमें उसे हमें हम धर्मात्मा कैसे कह सकते हैं? उनमें हमारा विश्वास नहीं रहा। वह कहता है सभी राजाओं से कि जिस दुरात्मा ने, जिस पापी आत्मा ने कुचक्र रचा, यानी षड्यंत्र रचकर, साजिश साजिश रचकर वीर जरासंध को मरवा डाला, उसी की युधिष्ठिर कैसे पूजा कर सकता है? श्री कृष्ण की पूजा कैसे कर सकता है? उसी ने साजिश रचकर जरासंध को मारा था और उसकी पूजा कैसे की जा सकती है? इसके बाद उसे हम धर्मात्मा कैसे कह सकते हैं? यानी श्री कृष्ण को वह कहता है कि उसने तो गलत तरीके से जरासंध को मारा था, इसलिए उसकी पूजा नहीं होनी चाहिए। वह कहता है आगे कि उनमें हमारा विश्वास नहीं रहा, यानी युधिष्ठिर और श्री कृष्ण में शिशुपाल का विश्वास नहीं रहा। इस तरह शब्द बाणों की बौछार कर चुकने के बाद शिशुपाल दूसरे कुछ राजाओं को साथ लेकर सभा से निकल गया। इस प्रकार कटाक्ष करने के बाद, व्यंग्य करने के बाद शिशुपाल जो होता है अपने कुछ राजाओं को साथ लेकर उस सभा से निकल जाता है। राजाधिराज युधिष्ठिर नाराज़ हुए और राजाओं के पीछे दौड़ गए, दौड़े गए और अनुनय विनय करके उन्हें समझाने लगे। अब जैसे ही जो राजा होते हैं वह नाराज़ होकर सभा से जा रहे होते हैं, तो राजाधिराज युधिष्ठिर जो होते हैं वह नाराज़ हुए राजाओं को समझाने के लिए, उनसे विनती करने के लिए उनके पास जाते हैं। युधिष्ठिर के बहुत समझाने पर भी शिशुपाल नहीं माना। युधिष्ठिर समझाता है शिशुपाल को, लेकिन शिशुपाल नहीं मानता है। उसका हट और घमंड बढ़ता गया। शिशुपाल ऐसा समझता है कि मुझे समझा रहे हैं, इसलिए उसका यह हट होता है, उसकी जिद होती है और उसका घमंड होता है, वह बढ़ता ही जाता है।
अंत में शिशुपाल और श्री कृष्ण में युद्ध छिड़ गया। अंत में बहस हो, बाजी होती है और क्या होता है, शिशुपाल और श्री कृष्ण में युद्ध छिड़ जाता है, जिसमें शिशुपाल मारा गया। श्री कृष्ण के हाथों शिशुपाल का वध हो जाता है। राजसूय यज्ञ संपूर्ण हुआ और राजा युधिष्ठिर युधिष्ठिर को राजा राजा अधिराज की पदवी प्राप्त हो गई। इस प्रकार क्या होता है, शिशुपाल के वध के बाद राजसूय यज्ञ संपूर्ण होता है और राजा युधिष्ठिर को पूरे देश के राजा का पद मिल जाता है। तो दोस्तों, यह था पाठ जरासंध, जिसमें हमने जाना कि किस प्रकार भीम जो है वह जरासंध का वध करता है और जब शीशपाल इसका विरोध करता है तो भरी सभा में श्री कृष्ण शीशपाल का वध कर देता है और इस प्रकार इंद्रप्रस्थ में राजसूय यज्ञ पूर्ण हो जाता है। तो दोस्तों, यह था पाठ जरासंध। धन्यवाद।
Class सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।